दोस्तों, अगर आप लोग shopsy से कोई प्रोडक्ट ऑर्डर किए हैं और वो प्रोडक्ट जो है ख़राब निकल गया है, डिफेक्टिव निकल गया है, या फिर आप लोगों को प्रोडक्ट पसंद नहीं आया है, आप लोग उस प्रोडक्ट को रिटर्न करवाना चाहते हैं, या फिर प्रोडक्ट में साइज का प्रॉब्लम है, कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों और आप लोग जो है उस प्रोडक्ट को रिटर्न करवाना चाहते हैं और अपना पैसा अपने बैंक अकाउंट में वापस लेना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है दोस्तों कि आप लोगों को प्रोडक्ट रिटर्न करने का ऑप्शन नहीं दे रहा है। तो मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग जो है shopsy से प्रोडक्ट ऑर्डर किया हो प्रोडक्ट को रिटर्न करवा सकते हैं। ठीक है, सारा प्रॉब्लम इस वीडियो में मैं आप लोगों को सॉल्व करने वाला हूं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, ताकि आप लोगों को हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे मैंने जो है shopsy से एक चप्पल ऑर्डर किया था और इसमें जो है साइज का प्रॉब्लम आ गया है और इस प्रोडक्ट को मुझे जो है रिटर्न करवा के अपना पैसा अपने बैंक अकाउंट में लेना है, लेकिन इसमें जो है रिटर्न का ऑप्शन यहाँ पे दे रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं रिटर्न में क्लिक कर देता हूँ। रिटर्न में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं डाल देता हूँ don't like the size fit. ठीक है, ये वाला मैं रीजन डाल देता हूँ। उसके बाद जो है यहाँ पे मैं लार्ज डाल देता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे कमेंट में कुछ भी लिख देता हूँ। ठीक है, तो आप लोगों को भी इसी तरह से आप लोग करते होंगे। उसके बाद यहाँ कंटिन्यू में जैसे ही आप लोग क्लिक करते होंगे दोस्तों, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं रिप्लेसमेंट का ऑप्शन दे रहा है और एक्सचेंज का ऑप्शन दे रहा है। ठीक है, रिप्लेसमेंट का ऑप्शन दे रहा है और एक्सचेंज का ऑप्शन दे रहा है, लेकिन यहाँ पे जो है रिटर्न का ऑप्शन नहीं दे रहा है। ठीक है, तो ये वाला प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो दोस्तों होता क्या है कि ये देख सकते हैं ये 173 का प्रोडक्ट है और इसमें जो है क्या था कि रिटर्न का ऑप्शन नहीं था। ठीक है, आप लोग अगर एक बार ये प्रोडक्ट को ऑर्डर कर लिए हैं तो ये प्रोडक्ट जो है एक्सचेंज हो जाएगा, रिप्लेसमेंट हो जाएगा, लेकिन ये प्रोडक्ट रिटर्न नहीं होगा। तो इसीलिए यहाँ पे जो है रिटर्न का ऑप्शन नहीं दे रहा है। तो आप लोगों को क्या करना है, एक्सचेंज करके या फिर रिप्लेसमेंट करके अपना प्रोडक्ट जो है दूसरा ले लेना है। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग जो है रिटर्न प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं shopsy ऐप में।